Student, today I am going to teach chapter 12 has, have, had. बच्चों हैज़ हैव का मीनिंग होता है होना, रखना या है। एंड हैड जो है वो पास्ट के लिए यूज़ होता है। पास्ट में अगर हमारे पास में कोई चीज़ थी तो उसके लिए हम हैड का यूज़ करते हैं। तो हैड का मीन्स होता है था। चलिए अब हम पढ़ते हैं। Read the given sentences aloud. We study in class two. We have a test today. We have a test today. आज हमारा टेस्ट है। तो हैव मीन है। We have a test today. Puneet studies in class one. He also has his test today. Has का मीन भी है होता है, तो he also has his test today. आज उसका भी टेस्ट है। Rishita studies in class three. She had her test yet yesterday. अब देखिए यहाँ पे हमने हैड का यूज़ किया है, तो यहाँ पे हम पास्ट की बात कर रहे हैं। She had her test yesterday. कल उसका टेस्ट था। तो हैज़ हैव का मीन है एंड हैड का मीन था। अब देखिए बच्चों, हैज़ और हैव का यूज़ हम कब करते हैं और किसके साथ करते हैं और हैड का यूज़ कहाँ किया जाता है। ये देखिए यहाँ पे है प्रेजेंट टेंस में हम क्या जब प्रेजेंट की बात कर रहे होते हैं तब हम हैव और हैज़ का यूज़ करते हैं और पास्ट में हम हैड का यूज़ करते हैं। अब हैव का यूज़ किसके साथ होता है? आई के साथ हम हैव का यूज़ करते हैं, यू के साथ हैव का यूज़ किया जाता है, ठीक है। आई, यू, वी, वी के साथ हैव का यूज़ होता है, ठीक है। और यू हैव, दे हैव, तो यहाँ पे हम आई, यू, वी, दे इनके साथ हम हैव का यूज़ करते हैं। और ही, शी, इट या सिंगुलर किसी पर्सन का नेम है तो भी हम क्या यूज़ करते हैं, उसके साथ हैज़ का यूज़ करते हैं। तो बच्चों आपको समझ में आ गया हो, आ गया होगा कि आई के साथ, यू एंड वी के साथ एंड दे के साथ, मीन्स प्लूरल के साथ हम हैव का यूज़ करते हैं और ही, शी, इट और किसी का नेम है सिंगुलर पर्सन के साथ हम हैज़ का यूज़ करते हैं। अब हम हेड का यूज़ कहाँ पे करते हैं ये देखते हैं कि हेड का यूज़ कहाँ पर होता है। I, you, he, she, it, we, you, they, इन सभी के साथ ही हेड का यूज़ किया जाता है, लेकिन जब हम पास्ट की बात कर रहे होते हैं तब, यानी हम पिछली कोई बात कर रहे होते हैं तब हम वहाँ पर हेड का यूज़ करते हैं।
Now exercise one, fill in the blanks with has और हैव. यहाँ पे बच्चों हमें हैज़ और हैव का यूज़ करना है। आई, तो आई के साथ हम हैव का यूज़ करेंगे। I have a blue cycle, blue bicycle. फिर है बी अनु। यहाँ पे देखिए बच्चों अनु एक गर्ल का नेम है, यहाँ पे एक सिंगल गर्ल की बात हो रही है, तो यहाँ पे हम हैज़ का यूज़ करेंगे। अनु हैज़ कर्ली हेयर। फिर है कैन वी, अब देखिए वी के साथ हम हैव का यूज़ करते हैं तो हम यहाँ पर हैव लिखेंगे। Can we have an extra sheet please. D do you have a brother, you के साथ हैव का यूज़ किया जाता है। The garden has a beautiful rose plant. अब देखिए द गार्डन, गार्डन यहाँ पर सिंगुलर प्लेस है, गार्डन एक जगह का नाम है, तो यहाँ पे हम गार्डन के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे has. The garden has a beautiful rose plant. Kiran has fever, she also has a stomach ache. अब देखिए यहाँ पे किरण सिंगुलर एक गर्ल का नेम है, आ, तो यहाँ पे भी हम हैज़ का यूज़ करेंगे। अ रिवर, यहाँ पे एक रिवर की बात है, यहाँ पे एक रिवर के बारे में हम बात कर रहे हैं। A river has two banks, तो यहाँ पे भी हैज़ का यूज़ करेंगे। एलिफेंट्स हैव लॉन्ग नोज, अभी देखिए यहाँ पे हमने हैव क्यों यूज़ किया है, क्योंकि एलिफेंट्स जो है यहाँ पे एलिफेंट्स है मीन्स प्लूरल, बहुत से एक से ज़्यादा एलिफेंट्स की बात हो रही है, तो यहाँ पर हम हैव का यूज़ करेंगे। Elephants have long nose. Exercise two, fill in the blanks with has, have और had. They had a fight yesterday. अब यहाँ पे हमने हैड का यूज़ क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पर पास्ट की बात हो रही है, यहाँ पे लिखा हुआ है बच्चों लास्ट में यस्टरडे मीन्स पिछली बात हो रही है, तो यहाँ पे हम हैड का यूज़ करेंगे। They had a fight yesterday. We have a swimming pool in our new house. We के साथ हम हैव का यूज़ करते हैं और ये प्रेजेंट की बात हो रही है यहाँ पे, इसलिए हम हैव का यूज़ करेंगे। Do you have a dog at home. D last year we had a big party. यहाँ पर लास्ट ईयर की बात हो रही है, सो यहाँ पे हम हैड का यूज़ करेंगे। आई हैव अ हेडेक. फिर है बच्चों F, we had lunch out yesterday. यहाँ भी यस्टरडे की बात हो रही है, मीन्स पास्ट की बात हो रही है, तो यहाँ पे भी हम हैड का यूज़ करेंगे। Exercise three, fill in the blanks with correct words from the brackets. बच्चों यहाँ पर ब्रैकेट्स में जो वर्ड दिए हैं इन्हें हमें करेक्ट वर्ड को फिल इन द ब्लैंक्स में लिखना है। Last Thursday we had our English exam. अब लास्ट थर्सडे की बात हो रही है, इसलिए यहाँ पे हम हैड का यूज़ करेंगे, हैड लिखेंगे। B I had a dog last year.
अब यहाँ पे देखिए, यहाँ भी लास्ट ईयर की बात हो रही है तो यहाँ पे भी हम हैड लिखेंगे। See Riya has a hobby of collecting stamps. यहाँ पे रिया एक वन गर्ल की बात हो रही है और प्रेजेंट की बात हो रही है तो यहाँ पर हम हैज़ लिखेंगे। A cow has a long tail. Old MacDonald had a farm. यहाँ पे ओल्ड मैकडोनल्ड की बात हो रही है, इसलिए यहाँ पे हम हैड लिखेंगे।